कोरोना से जंग में बिहार के लोगों को अब थोड़ी राहत मिलने लगी है। यानी कि कोरोना के संक्रमण की दर बिहार में अब धीरे धीरे धीमी होती जा रही है। बिहार में संक्रमण दर घटकर छः दशमलव छः पाँच प्रतिशत तक पहुंच गई है। बीते 24 घंटे में बिहार में संक्रमित मरीजों की संख्या तीन हज़ार सात तीन सौ छत्तीस नए संक्रमित मरीज मिले हैं। तेईस जिलों में से तेईस जिलों में सौ से अधिक नए संक्रमित मरीज मिले हैं, लेकिन पटना फिलहाल अभी सबसे आगे है। पटना में एक हज़ार दो सौ दो नए संक्रमित मरीज मिले हैं, लेकिन फिर भी जहां पंद्रह हज़ार से एबव केसेस बिहार में मिलते थे, अब वहां पर सात हज़ार के करीब केस नए केस पहुंच चुके हैं। तो यह एक राहत भरी खबर है, लेकिन राहत मिलते ही हमें खुलेआम सड़कों पर बिना मास्क के घूमने की ज़रूरत नहीं है, सतर्क रहने की ज़रूरत है। नमस्कार, आप इस समय देख रहे हैं Magadh Samvaad और मैं आपके साथ हूं सुनील बोबी। बिहार में अब राहत की सांस महसूस की जाने लगी है। सुन सुनकर यह लग रहा था कि आखिर क्या हाल होगा अपने राज्य की, लेकिन बीते तीन चार दिनों से देश स्तर पर भी कह सकते हैं, बिहार में भी संक्रमण दर जो है धीरे धीरे धीमी होती जा रही है, लेकिन मृत्यु दर पर भी कंट्रोल करने की ज़रूरत है। दूसरी ओर जहां संक्रमित व्यक्ति हो जा रहे हैं, गांव में खासकर इलाज के लिए भटकना पड़ रहा है। आखिर इलाज कराने जाएं तो कहाँ जाएं? कोई व्यक्ति गांव में अगर पॉजिटिव हो जाता है, हो रहा है, तो उसे झोला छाप डॉक्टर यानी स्थानीय जो डॉक्टर हैं वह भी इलाज नहीं कर पा रहे हैं। गांव में भी, गांव में ही उनकी दम तोड़ना पड़ता है, कहाँ लेकर जाए कोई विशेष जानकारी उन्हें नहीं मिल पाती है। तो इसको भी सरकार को ध्यान रखने की ज़रूरत है। चिकित्सा सुविधा पंचायत स्तर पर उपलब्ध कराने की ज़रूरत है। बिहार में लॉकडाउन 25 मई तक बढ़ा दिया गया है, जिसका परिणाम आप सामने देख रहे हैं कि लॉकडाउन लगाते ही संक्रमण दर घटने लगा है। लेकिन जिस प्रकार से शादी विवाह के इस मौसम में बाराती बसों में ठूस ठूस कर जा रहे हैं, उससे यह कहा जा सकता है कि संक्रमण दर बढ़ सकती है। लेकिन यह राहत भरी खबर फिलहाल ज़रूर है कि संक्रमण की दर जो है वह धीरे धीरे घटता जा रहा है। बिहार में कोरोना संक्रमण की दर में गिरावट का दौर शुरू हो चुका है। शनिवार को राज्य में संक्रमण दर छः दशमलव छः पाँच फीसदी पर आ गई है। पिछले 24 घंटों घंटे में राज्य में एक लाख दस हज़ार एक सौ बहत्तर सैंपल की जांच कराई गई। पिछले एक दिन में राज्य में संक्रमण दर में जीरो दशमलव दो छः फीसदी की कमी आई है। एक दिन पूर्व राज्य में कोरोना संक्रमण की दर छः दशमलव नौ एक फीसदी थी, जबकि राज्य में कोरोना के सात हज़ार चार सौ चौरानवे नए संक्रमित मिले थे और स्वस्थ होने वाले मरीजों की संख्या चौदह हज़ार एक सौ इकतीस, यानी रिकवरी रेट भी ठीक होते जा रहा है। तेईस जिलों की बातें कर ले तो तेईस जिलों में कोरोना के सौ से अधिक नए संक्रमित मरीज मिले हैं, यानी कि अभी जिलों में भी लमसम सौ मिल ही रहे हैं। तेईस जिला में यह रिपोर्ट आई है। राज्य के तेईस जिलों में कोरोना के सौ से अधिक नए संक्रमितों की पहचान की गई है, जिसमें अररिया में एक सौ सात, औरंगाबाद में एक सौ छः, बांका में एक सौ सत्रह, बेगूसराय में तीन सौ चौंतीस, भागलपुर में तीन सौ इकसठ, पूर्वी चंपारण में एक सौ इक्यानवे, गया में दो सौ पचासी, गोपालगंज में एक सौ इक्यानवे, कटिहार में एक सौ अस्सी, खगड़िया में एक सौ चौबीस, किशनगंज में एक सौ नौ, मधेपुरा में एक सौ बाईस, मधुबनी में तीन सौ साठ, मुंगेर में दो सौ तेरह, मुजफ्फरपुर में दो सौ बानवे, नालंदा में दो सौ बीस, पूर्णिया में दो सौ बेरासी, सहरसा में दो सौ चौबीस, समस्तीपुर में तीन सौ बानवे और सारण में दो सौ पाँच, सुपौल में दो सौ छब्बीस, वैशाली में तीन सौ तिरपन और पश्चिमी चंपारण में दो सौ सैंतीस नए कोरोना मरीजों की पहचान बीते दिन किया गया है। राज्य में पटना में सर्वाधिक एक हज़ार दो सौ दो नए संक्रमितों की पहचान की गई है। पटना में अन्य सभी जिलों से अधिक नए संक्रमित लगातार मिल रहे हैं। संख्या में कमी जरूर आ रही है, लेकिन पटना में सबसे ज़्यादा अभी फिलहाल कोरोना संक्रमित मरीज मिल रहे हैं। बेहतर इलाज की और व्यवस्था की ज़रूरत है, दवाओं की ज़रूरत है, ऑक्सीजन की ज़रूरत है, विशेष चिकित्सकीय सुविधा की ज़रूरत है। गाँवों में जैसा कि कल वर्चुअल मीटिंग, विशेष मीटिंग प्रधानमंत्री के द्वारा किया गया और यह स्वीकारा भी गया और निर्देश भी दिया गया कि कोरोना से जंग जीतने के लिए यह बहुत ही ज़रूरी है कि गांव स्तर पर नियमित जांच हो। आशा कार्यकर्ताओं, अन्य लोगों की इसमें सहयोग लेकर गांवों में प्रतिदिन लगातार कोरोना की जांच होनी चाहिए। लेकिन देखिए, कोरोना की जांच हो जा रही है, आज भी जांच हो रहे हैं, लोग खुद भी जाकर जांच करा रहे हैं या किया जा रहा है, लेकिन जांच करके उन्हें छोड़ दिया जा रहा है, घर चले जाइए, कभी कुछ दवा भी दी जा रही है, लेकिन उस पर विशेष निगरानी की ज़रूरत है। गरीब गुरबा जो ग्रामीण हैं उनको पॉजिटिव कह देते ही उनमें एक भौचाल सी आ जाती है। जहाँ पचास परसेंट रोग रहता है तो कहने के बाद पचास परसेंट और बढ़ जाता है। तो उसके लिए ट्रीटमेंट की भी ज़रूरत है। जैसे ही पॉजिटिव आए तो उसको विशेष समझाने, उसका इलाज करने, विशेष दवा देने की ज़रूरत होती है, क्वारंटाइन करने की ज़रूरत है। अब कहते हैं कि जाके होम क्वारंटाइन हो जाइए, तो ग्रामीण क्षेत्रों को भी समझने की ज़रूरत है। आप कहते हैं कि होम क्वारंटाइन हो जाइए, लेकिन गांवों में कई ऐसे घर मिलेंगे जहां एक और दो ही कमरे हैं जिसमें एक बड़ा परिवार रहता है। अगर वहां पर होम क्वारंटाइन रहने की बात कही जाए तो आप अगर एक रूम में अगर एक व्यक्ति होम क्वारंटाइन है तो बाकी लोग कहाँ और कैसे रहेंगे? और उस घर में अगर एक दो तीन चार की संख्या में अगर पॉजिटिव आ जाते हैं तब उनकी क्या स्थिति होती है? तो उनके लिए भी सोचना होगा, उनके दवा के लिए भी सोचना होगा, उनके इलाज के लिए भी सोचना होगा। केवल जांच करा देने से ही रोकथाम नहीं होगा। आज कोरोना पॉजिटिव होने के बाद भी गांव में लोग आ रहे हैं, किसी से कुछ नहीं बोल पा रहे हैं और खुलेआम घूमते चल रहे हैं, जो होगा वह भगवान पर छोड़ दे रहे हैं। तो इस संबंध में भी सरकार को सोचनी चाहिए, चिकित्सकीय व्यवस्था पॉजिटिव आने वाले को लिए विशेष व्यवस्था करने की ज़रूरत होगी। बड़े लोग नहीं हैं शहर में, उतने जागरूक नहीं है शहर के तरह, लेकिन ग्रामीणों में जागरूकता की कमी है और रहने खाने की भी कमी है। जहाँ रहने और खाने की कमी है तो दवा की बातें कौन करे। तो उनके लिए चिकित्सकीय सुविधा उपलब्ध हो कि पॉजिटिव आने पर उनको बगल के स्कूल में, उस गांव के स्कूल में रहने की व्यवस्था, खाने की व्यवस्था और विशेष इलाज करने के लिए चिकित्सक, नर्स वगैरह की व्यवस्था होनी होनी चाहिए। अगर यह पंचायत स्तर पर भी फ़िलहाल कर दिया जाए तो लोगों को काफ़ी राहत मिलेगी। एक क्वारंटाइन सेंटर बना दिया जाए और नहीं भी बनाया जाए तो पंचायत स्तर पर एक अस्पताल जो पूरे जो दो तीन गांव पंचायत में आते हैं उस पर पूरा निगरानी रखने की उनकी जिम्मेवारी दी जाए। तो इस प्रकार से कोरोना की जंग जीती जा सकती है। लेकिन कोरोना की जांच करके उन्हें घर भेज दीजिए, घर जाकर वो क्या करेंगे, एक मड़ई में दस दस लोग रहते हैं, वहाँ क्वारंटाइन कैसे होंगे? और वह इतना जागरूक नहीं है कि उसको सार्वजनिक कर पाएँ, सार्वजनिक भी नहीं कर पाते हैं, पूरे गाँव में इस तरह से घूमते चले जाते हैं, जिससे संक्रमितों की संख्या और बढ़ रही है। बारात जाने के लिए बीस लोगों को पाबंदी लगाया गया है। शहरों में तो मान लीजिए कि कुछ इसको मान रहे हैं, लेकिन देहातों में आज भी भर भर की गाड़ियां बारात जा रही है और आ रही है। तो इस पर भी थोड़ा सा कड़ाई से पालन करवाने की बिहार सरकार की ज़रूरत है, प्रशासन को सतर्क रहने की ज़रूरत है। हमें हम हमें भी और आपके भी ज़रूरत है कि उन्हें जागरूक करें और रोकें। तो फिलहाल हमें दीजिए इजाज़त, फिर मिलते हैं कल।
बताते हैं खास खबर को। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।